जय हिंद एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे इस चैनल जिसका नाम है government exams funda. CDS, NDA, CAPF और AFCAT के जो एक आपके एग्ज़ाम 2020 में होने वाले हैं उनकी एलिजिबिलिटी के ऊपर जो है बात करेंगे कि कौन-कौन एलिजिबल है एंड किसके कितने अटेम्प्ट्स जो है बाकी है। तो ये वीडियो एक बार आप देख लेना क्योंकि काफ़ियों को कन्फ्यूज़न रहती है एलिजिबिलिटी के रिगार्डिंग, क्योंकि जो आपकी डेट्स दी गई होती हैं CDS में, NDA में, वो डेट्स दी जाती हैं किसके अकॉर्डिंग, अकेडमी ज्वाइन करने के अकॉर्डिंग। जैसे OTA में आपकी 25 ईयर एज लिखा होता है तो 25 ईयर एज मैक्सिमम जो है वो उस अकॉर्डिंग है जिस दिन आप अकेडमी ज्वाइन करेंगे। तो इसकी वजह से काफ़ियों को एलिजिबिलिटी जो है उसमें कंफ्यूजन रहती है। तो वो आज मैं आपकी कंफ्यूजन दूर कर दूंगा कि 2020 में जो एग्ज़ाम्स है उसके लिए कौन-कौन एलिजिबल है, CDS के लिए, NDA के लिए, CAPF के लिए और AFCAT के लिए। तो चलिए बिना देर के शुरू करते हैं। इसके अलावा CDS और CAPF का बैच चल रहा है, आप इस नंबर पे whatsapp करके ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले CDS 2 2020 के एलिजिबिलिटी के बारे में बात कर लेते हैं। देखिए CDS में क्या होता है, IMA के लिए, AFA के लिए और INA के लिए जो मैक्सिमम एज लिमिट है वो 24 इयर्स है और OTA के लिए 25 ईयर है। यानी कि IMA, INA और AFA के लिए एक साल जो है आपको कम मिलता है OTA के कंपैरेटिवली। अब एलिजिबिलिटी क्या है, देखिए अगर आपका बर्थ जो है जुलाई सेकेंड 1996 को हुआ है या उसके बाद हुआ है तो आप CDS 2 2020 के लिए एलिजिबल हैं। किस चीज़ के लिए? OTA के लिए। OTA के लिए अगर आपका बर्थ जुलाई सेकेंड 1996 से पहले का है तो आप CDS नहीं भर सकते। याद रखना जुलाई सेकेंड 1996, अगर आपका 1 जुलाई 1996 को भी है तो आप नहीं भर सकते CDS। अगर आपका जुलाई सेकेंड 1996 से लेकर जुलाई फर्स्ट 1997 के बीच में डेट ऑफ बर्थ है, इस एक साल के बीच, तो आप सिर्फ OTA के लिए भर सकते हैं। अगर आपका डेट ऑफ बर्थ जो है सेकेंड जुलाई 1997 के बाद का है तो फिर आप IMA के लिए, AFA के लिए और INA के लिए एलिजिबल होंगे। ये बात आपको बिल्कुल क्लियर होनी चाहिए। इंपॉर्टेंट बात, जिनका बर्थ 2 जुलाई 96 से लेकर 1 जन 97 के बीच में है उनका CDS का ये लास्ट चांस होगा। CDS का लास्ट चांस, ओवरऑल CDS का लास्ट चांस। जिनका बर्थ जुलाई सेकेंड 1997 से लेकर 1 जन 98 तक हुआ है उनका IMA, एएफए और आईएनए का लास्ट चांस होगा, उसके बाद वो सिर्फ ओटीए के दो चांसेस दे सकेंगे। यानी कि अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ इसके बीच में लाई करती है तो ये लास्ट CDS है जब आप आईएमए के लिए, एएफए के लिए और आईएनए के लिए एलिजिबल हैं। तो ये डेट ऑफ बर्थ देखकर आपने घबराना नहीं है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो CDS तो नहीं भर सकते इस बार, लेकिन वो AFCAT और CAPF भर सकते हैं। तो सभी की एलिजिबिलिटी देखेंगे। आगे देखते हैं NDA 2 2020 की एलिजिबिलिटी। देखिए NDA 1 2020 और NDA 2 2020 दोनों इकट्ठे होंगे। 10 जून को नेक्स्ट NDA की नोटिफिकेशन आएगी। मोस्ट प्रोबेबली जिन्होंने ऑलरेडी फॉर्म भर दिया हुआ है उन्हें दोबारा फॉर्म भरने की ज़रूरत नहीं होगी, लेकिन फिर भी 10 जून को एक बार जो है क्लियर हो जाएगा नोटिफिकेशन आने पर। तो जिन्होंने लास्ट टाइम NDA नहीं भरा था उनके लिए अब अपॉर्चुनिटी है। क्या जिनका भी बर्थ 2 जैन 2002 से लेकर फर्स्ट ऑफ जैन 2005 के बीच में हुआ है वो नेक्स्ट NDA के लिए एलिजिबल हैं। और जिनका बर्थ 2 जैन 2002 से लेकर 1 जुलाई 2002 के बीच में है उनका ये NDA 2 2020 का लास्ट चांस है। यानी कि जितने भी बच्चे अगला NDA देने जा रहे हैं, अगर उनकी उम्र 1 जुलाई 2002 से कम है, उनका डेट ऑफ बर्थ 1 जुलाई 2002 से पहले का है, तो आप सभी का NDA 2 2020 जो है लास्ट चांस होगा। तो उसी के अकॉर्डिंग आपको जो है अपना एफर्ट लगाना है कि आपने इसी बार में निकालना है। तो आगे देखते हैं CAPF की एलिजिबिलिटी। CAPF की एलिजिबिलिटी देख लेते हैं। CAPF का एग्ज़ाम होता है साल में सिर्फ एक बार, यानी कि जो इस बार 2020 में होगा उसके बाद एक ही एग्ज़ाम होगा 2021 में। CAPF दो बार एग्ज़ाम नहीं लेती यूपीएससी CAPF का। आगे देखते हैं, अगर आप जनरल कैटेगरी से आते हैं तो आपका बर्थ जो है सेकेंड ऑफ अगस्त 1995 के बाद का होना चाहिए और ग्रेजुएशन की डिग्री आपके पास होनी चाहिए, तो आप जो है एलिजिबल होंगे किसके लिए, यूपीएससी CAPF के लिए। अगर आप ओबीसी कैटेगरी से आते हैं, ओबीसी कैटेगरी से आते हैं तो 3 साल की एज रिलैक्सेशन मिलती है। तो सेकेंड अगस्त 1992 के बाद अगर आपका बर्थ है तो आप जो है अप्लाई कर सकते हैं CAPF के लिए। और अगर आपका बर्थ सेकेंड ऑफ अगस्त 1990 के बाद का है और आप एससी या एसटी कैटेगरी से आते हैं तो आप यूपीएससी CAPF जो है एलिजिबिलिटी आपकी बनती है। यानी कि इन शॉर्ट 25 साल जनरल कैटेगरी के लिए, ओबीसी के लिए 28 और एससी एसटी कैटेगरी से आते हैं तो 30 साल। ये है हमारी यूपीएससी CAPF की एलिजिबिलिटी। तो चलिए चलते हैं आगे।
आगे देखते हैं AFCAT 2 2020 की एलिजिबिलिटी। देखिए, जैसे कि मैंने आपको कहा था कि कुछ लोग CDS तो नहीं भर सकते, लेकिन वो CAPF और AFCAT इस बार भर सकते हैं। AFCAT की एलिजिबिलिटी क्या है? अगर आपका बर्थ सेकेंड ऑफ जुलाई 1995 के बाद का है तो आप AFCAT 2 2020 के लिए एलिजिबल हैं। अगर आपका सेकेंड जुलाई 1995 से लेकर फर्स्ट जैन 1996 के बीच में बर्थ है तो आपका AFCAT का ये लास्ट चांस होगा। तो आपको ये क्लियर हो जाना चाहिए अब कि कौन-कौन इस बार CAPF दे सकता है, CDS दे सकता है। अगर आपको क्लैरिटी हो गई है तो नीचे कमेंट बॉक्स में बताइए कि आप इस बार कौन-कौन से एग्ज़ाम के लिए जो है एलिजिबल है। और अगर किसी को अभी भी डाउट हो तो वो नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकता है, क्योंकि एलिजिबिलिटी के रिगार्डिंग कोई भी डाउट आपको नहीं होना चाहिए। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। जल्दी मिलेंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद।